आज के नए भारत का किसान पहले से अधिक समृद्ध, सशक्त और आत्मनिर्भर है। प्रधानमंत्री श्री Narendra modi जी के नेतृत्व में पिछले दस वर्षों में लगातार कृषि और कृषक को और ऊर्जावान बनाने के लिए कई कदम उठाए गए हैं।
pm kisan nidhi ने उनकी बहुत बड़ी चिंता को कम कर दिया है। दो लाख करोड़ रुपए से ज्यादा सीधे किसानों के बैंक खातों में ट्रांसफर किए गए हैं।
इन्हीं में से एक महत्वपूर्ण कदम है pm kisan samman nidhi योजना, समृद्धि और खुशहाली पर केंद्रित सशक्त कदम, जिसके चलते भारत के अन्नदाता आधुनिक खेती द्वारा खाद्य उत्पादन में रिकॉर्ड बढ़ोतरी कर रहे हैं। इसमें पात्र किसानों को साल में चार महीने के अंतराल पर तीन किश्तों में डायरेक्ट बैंक ट्रांसफर यानी डी बी टी द्वारा छह हजार रुपए की राशि प्राप्त हो रही है। सीधे बैंक खातों में आती इस वित्तीय सहायता से किसान अपने आर्थिक मामलों को बेहतर ढंग से प्रबंधित करते हैं। लाखों किसानों का जीवन सुधरने लगा है।
আমি এই কিষাণ সম্মান নিধি পেয়ে আমি খুব উপকৃত হয়, আমি নিজেও সম্মানিত হই।
विकसित भारत की परिकल्पना किसानों की वित्तीय जरूरतों को पूरा करने और उन्हें कृषक हितैषी और टिकाऊ खेती के लिए सशक्त बनाने पर केंद्रित है। इस योजना से किसानों को लाभ भी हुआ और जोखिम लेने की क्षमता भी बढ़ी। किसान लाभार्थी अपने खाता संख्या की जांच, रजिस्ट्रेशन और अन्य सेवाओं के लिए pm kisan योजना के अपग्रेडेड मोबाइल ऐप का उपयोग कर सकते हैं। pm kisan योजना देश भर के किसानों के लिए लाई है एक नया सवेरा। तभी तो हर किसान का समृद्धि और सामर्थ्यवान होने का सपना हो रहा है पूरा। देश के किसान भाइयों और बहनों को उनकी मेहनत का मान सम्मान दिलाने के लिए प्रधानमंत्री माननीय श्री Narendra modi जी द्वारा आज pm kisan योजना की पंद्रहवीं किस्त जारी की जा रही है, जिसमें आठ करोड़ किसानों को अठारह हजार करोड़ से अधिक की धनराशि का हस्तांतरण किया जा रहा है।